आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं नवनीत चौबे। सबसे पहले इस बुलेटिन के मुख्य समाचार। प्रधानमंत्री ने कहा कि सामाजिक जागरूकता के प्रयास कुपोषण से निपटने में महती भूमिका निभाते हैं। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा है कि मन की बात कार्यक्रम में प्रधानमंत्री ने मध्य प्रदेश के रचनात्मक प्रयासों को सराहा। कृषि मंत्री कमल पटेल ने स्वरोजगार योजनाओं के तैंतीस हज़ार से अधिक हितग्राहियों को एक करोड़ रुपए के स्वीकृति पत्र प्रदान किए और एशिया कप क्रिकेट में मौजूदा चैंपियन भारत का मुकाबला अब से बस कुछ ही देर बाद दुबई में चिर प्रतिद्वंदी पाकिस्तान से होगा। अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने कहा है कि सामाजिक जागरूकता के प्रयास कुपोषण से निपटने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। उन्होंने सभी से कुपोषण से लड़ाई में शामिल होने का आग्रह किया। श्री मोदी ने आज आकाशवाणी के मन की बात कार्यक्रम में कहा कि आज़ादी का अमृत महोत्सव और स्वतंत्रता दिवस के विशेष अवसर पर हमने देश की सामूहिक शक्ति के दर्शन किए हैं। इससे चेतना की अनुभूति हुई है। उन्होंने कहा कि इतने विशाल और विविधतापूर्ण देश में जब तिरंगा फहराने की बात आई तो हर कोई एक ही भावना में बहता दिखा। प्रधानमंत्री ने पर्वतों की चोटियों, राष्ट्र की सीमाओं और समुद्र के मध्य तिरंगा फहराए जाने पर सैनिकों की सराहना की। प्रधानमंत्री ने कहा कि स्वच्छता अभियान और कोविड टीकाकरण अभियान में भी देश की यही भावना देखने को मिली थी। अमृत महोत्सव में भी फिर से देशभक्ति का यही जज्बा देखने को मिल रहा है। श्री मोदी ने कहा कि बच्चों और युवाओं सहित देशवासियों से मिले प्रत्येक संदेश, पत्र और कार्ड में अंकित राष्ट्रीय ध्वज से प्रधानमंत्री कार्यालय तिरंगामय हो गया है। प्रधानमंत्री ने हर घर तिरंगा अभियान के लिए लोगों के नए नए विचारों की सराहना की। इस संबंध में उन्होंने कृष्णील अनिल का उदाहरण दिया, जो पजल आर्टिस्ट हैं। अनिल ने रिकॉर्ड समय में खूबसूरत तिरंगा मोज़ेक कलाकृति तैयार की है। कर्नाटक के कोलार में लोगों ने 630 फीट लंबा और 205 फीट चौड़ा तिरंगा फहराया। असम में सरकारी कर्मियों ने दिघाली पुखरी युद्ध स्मारक में अपने हाथों का ही 20 फीट का तिरंगा बनाया। इंदौर में लोगों ने मानव श्रृंखला के ज़रिए भारत का मानचित्र बनाया। श्री मोदी ने चंडीगढ़ में विशाल मानव तिरंगा बनाने पर युवाओं की सराहना की। उन्होंने इस बात पर भी प्रसन्नता व्यक्त की कि ये दोनों ही प्रयास गिनीज रिकॉर्ड बुक में दर्ज हुए हैं। प्रधानमंत्री ने मध्य प्रदेश के मंडला में मोचा ग्राम पंचायत में बने अमृत सरोवर की भी चर्चा की। कान्हा राष्ट्रीय उद्यान के पास बने इस सरोवर से इलाके की सुंदरता भी बढ़ी है। उन्होंने उत्तर प्रदेश के ललितपुर में शहीद भगत सिंह अमृत सरोवर का भी उदाहरण दिया। निवारी ग्राम पंचायत में चार एकड़ का यह सरोवर लोगों को आकर्षित कर रहा है। इस सरोवर के पास बने 35 फीट ऊँचे तिरंगे को देखने के लिए लोग दूर दूर से आ रहे हैं।
मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा है कि प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने मन की बात कार्यक्रम में मध्य प्रदेश के रचनात्मक प्रयासों का उल्लेख कर प्रदेशवासियों का उत्साहवर्धन किया है। मध्य प्रदेश अमृत सरोवर के निर्माण, बच्चों में कुपोषण समाप्त करने, खेल और साहसिक गतिविधियों में भागीदारी और तिरंगे के सम्मान को बढ़ाने के कार्यों में आगे भी उत्साह से भूमिका निभाएगा। गौरतलब है कि प्रधानमंत्री ने आज मन की बात कार्यक्रम में प्रमुख क्षेत्रों में मध्य प्रदेश के कार्यों का विशेष उल्लेख किया। इन कार्यों में मंडला ज़िले के कान्हा उद्यान के निकट मोचा ग्राम पंचायत में अमृत सरोवर का निर्माण शामिल है। प्रधानमंत्री श्री मोदी ने दतिया ज़िले में मेरा बच्चा अभियान में किए गए नवाचार की प्रशंसा की। नवाचार में भजन कीर्तन के कार्यक्रमों की रचना कर उन शिक्षकों को बुलाया गया जो पोषण गुरु कहलाते हैं। प्रधानमंत्री श्री मोदी ने मध्य प्रदेश की बेटी सुश्री भावना द्वारा यूरोप की दो बड़ी पर्वत चोटियों पर तिरंगा फहराने की उपलब्धि का भी उल्लेख किया। माउंट एल्ब्रस पर पहुँचना इस बेटी के साहस और दृढ़ संकल्प का प्रतीक है। अब समाचारों में वक्त है एक ब्रेक का।
ये समाचार आप आकाशवाणी भोपाल से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को अब आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ये समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर A I R news Bhopal page पर सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot N I C dot I N पर या फिर AIR न्यूज़ ऐप पर भी समाचार सुन सकते हैं।
ब्रेक के बाद समाचारों में एक बार फिर आपका स्वागत है। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने गुरु ग्रंथ साहिब के प्रकाश पर्व के पावन अवसर पर देशवासियों, विशेष रूप से सिख समुदाय को बधाई दी है। श्री मोदी ने ट्विटर पर कहा कि गुरु ग्रंथ साहिब की शिक्षा लाखों लोगों को शक्ति देती है और समाज को अधिक न्यायोचित, समावेशी और दयालु बनाती है। प्रदेश के किसान कल्याण और कृषि मंत्री कमल पटेल ने आज छिंदवाड़ा में स्वरोजगार योजनाओं के अंतर्गत तैंतीस हज़ार से अधिक हितग्राहियों को एक सौ पिचासी करोड़ रुपए की ऋण राशि के स्वीकृति पत्र वितरित किए। वहीं बारह हितग्राहियों को एक सौ बाईस दशमलव तीन चार लाख रुपए ऋण के स्वीकृति पत्र एवं छियासी स्व सहायता समूहों को एक दशमलव दो दो करोड़ रुपए के चेक और एक हितग्राही को ऑफ़र लेटर वितरित किया। श्री पटेल पेंशनर समाज भवन छिंदवाड़ा में सूक्ष्म, लघु एवं मध्यम उद्यम विभाग के प्रदेशव्यापी रोज़गार दिवस कार्यक्रम में शिरकत कर रहे थे। जिला व्यापार एवं उद्योग केंद्र के महाप्रबंधक श्री हरने ने बताया कि कार्यक्रम में प्रभारी मंत्री श्री कमल पटेल द्वारा वर्चुअल रूप से उद्यमियों को मार्गदर्शन प्रदान करते हुए स्वरोजगार के माध्यम से आर्थिक रूप से आत्मनिर्भर बनने का आह्वान किया गया।
विदेश सचिव विनय मोहन क्वात्रा ने संयुक्त राष्ट्र महासभा अध्यक्ष अब्दुल्ला शाहिद से आज नई दिल्ली में भेंट की। श्री क्वात्रा ने संयुक्त राष्ट्र महासभा के छिहत्तरवें सत्र में दूरदर्शी नेतृत्व के लिए उन्हें बधाई दी। दोनों ने मालदीव के साथ भारत के मज़बूत द्विपक्षीय संबंधों को और प्रगाढ़ करने पर भी चर्चा की। संयुक्त राष्ट्र महासभा अध्यक्ष अब्दुल्ला शाहिद भारत की दो दिन की यात्रा पर आज सुबह नई दिल्ली पहुँचे। एशिया कप क्रिकेट में मौजूदा चैंपियन भारत का मुकाबला अपने चिर परिचित प्रतिद्वंदी पाकिस्तान से अब से कुछ ही देर में दुबई अंतर्राष्ट्रीय स्टेडियम में खेला जाएगा। यह मैच भारतीय समय के अनुसार शाम साढ़े सात बजे से शुरू होगा। आकाशवाणी से इस मैच का हिंदी और अंग्रेज़ी में सीधा प्रसारण किया जाएगा। स्वास्थ्य मंत्रालय ने कहा है कि राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को अब तक 201 करोड़ 21 लाख से अधिक कोविड रोधी टीके निशुल्क उपलब्ध कराए गए हैं। इनमें से छह करोड़ उनतीस लाख से अधिक टीके अब भी उनके पास बचे हुए हैं। अब कुछ समाचार संक्षेप में। गौतम बुद्धनगर ज़िले में नोएडा के सेक्टर तिरानवे ए में स्थित सुपरटेक के 40 मंजिला ट्विन टावर को आज दिन में ढाई बजे ध्वस्त कर दिया गया। उच्चतम न्यायालय के आदेश के अनुपालन में यह कार्यवाही की गई। लता मंगेशकर अलंकरण के अंतर्गत लता मंगेशकर सुगम संगीत प्रतियोगिता का आयोजन भोपाल, इंदौर, उज्जैन, ग्वालियर संभागों में किया जा रहा है। आवेदन जमा करने की अंतिम तिथि 12 सितंबर है। प्रतियोगिता 8 से 15 वर्ष तथा 15 से 25 वर्ष के दो आयु वर्ग में होगी। अग्निपथ योजना के तहत भारतीय सेनाओं में महिला सैन्य कर्मियों की भर्ती की जा रही है। इसके लिए महिला सैन्य पुलिस भर्ती रैली 19 अक्टूबर से 22 अक्टूबर तक जबलपुर में आयोजित की जा रही है। रीवा में किसानों और आम जनता को भू अधिकार ऋण पुस्तिका प्राप्त करने के लिए अब पटवारी के पास जाने की ज़रूरत नहीं होगी। आम जनता की सुविधा के लिए भू अधिकार ऋण पुस्तिका को ऑनलाइन कर दिया गया है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने विश्व जूनियर कुश्ती चैंपियनशिप में कांस्य पदक जीतकर भारत का परचम लहराने वाली उज्जैन की प्रियांशी प्रजापत को बधाई दी। गुना ज़िले के युवाओं को रोज़गार उपलब्ध कराने के उद्देश्य से S I S India limited Anuppur द्वारा सुरक्षा गार्ड एवं सुपरवाइजर की भर्ती हेतु कल विकास खंड स्तर पर कैंप का आयोजन किया जाएगा। इस बुलेटिन में बस इतना ही। नमस्कार।